अस्सलामुअलैकुम viewers, welcome to Momina's kitchen. और आज हम मोमिना's किचन में बनाने जा रहे हैं बहुत ही मशहूर और मरूफ स्पेशल लाहौरी चने। उसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए 600 ग्राम सॉफ्ट बॉयल चने, 400 ग्राम प्याज, उसकी पेस्ट बना लीजिएगा। उसके बाद आपको चाहिए 1 टेबलस्पून अदरक पेस्ट, 1 टेबलस्पून लहसुन पेस्ट, 2 टेबलस्पून हमें चाहिए होंगी हरी मिर्चें, उनकी भी पेस्ट बना लीजिए। स्पेशल लाहौरी चने मसाला हमने यहाँ पे तैयार करके रखा हुआ है 2 टेबलस्पून। हमारे पास 1 चाय का चमचा है गरम मसाला पाउडर, आधी चाय की चमची हल्दी मसाला, हल्दी पाउडर, 1 चम्मच नमक, 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, 1 चम्मच कुटी हुई लाल मिर्चें और 1 ही चम्मच हमें चाहिए होगी काली मिर्च का पाउडर, ठीक है। उसके बाद हमें चाहिए 300 ग्राम दही। इंग्रेडिएंट्स आप लोग जान चुके हैं, तो अब हम कुकिंग स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले एक देगची में हम लोग तकरीबन 1 कप के करीब ऑयल गरम कर लेंगे और जैसे ही ऑयल गरम हो जाएगा इसमें हम प्याज की पेस्ट ऐड कर देंगे। तो आप देख सकते हैं आपके जो प्याज है ये बिल्कुल सॉफ्ट होना स्टार्ट हो गया। इसने आहिस्ता आहिस्ता अब ये गोल्डन कलर में चेंज होता जाएगा और हमें इसे कंटिन्यूसली इसी तरह भूनते रहना है और नीचे ना लगने पाए, ये इस चीज़ का ध्यान रखना है। ये देखें आप, प्याज हल्का सा गोल्डन ब्राउन होना स्टार्ट हो गया हुआ है। अब इसी टाइम पे हम लोग इसमें ऐड कर देंगे लहसुन पेस्ट। इसको भी साथ ही में कुक कर लेते हैं। इसको 1 या 2 मिनट के लिए थोड़ा सा कुक करने के बाद इसमें ऐड करेंगे अदरक का पेस्ट। बहुत ही मज़े की खुशबू आ रही है गार्लिक की।
अब इसमें बारी है ऐड करने की अदरक पेस्ट। एक चीज़ का खास ख्याल रखिएगा कि ये मसाला जो है ये नीचे लगना नहीं चाहिए और इसको कंटिन्यूसली आपने हिलाते रहना। तो नाज़रीन, अब इसमें बारी है हरी मिर्च पेस्ट के जाने की, तो उसको ऐड करते हैं इसमें। ये गई हमारी हरी मिर्च पेस्ट, इसको मैं हाथ नहीं लगाना चाहूँगी। फिर इसमें शामिल कर रहे हैं हम लोग नमक, लाल मिर्च पाउडर, कुटी लाल मिर्चें, हल्दी पाउडर, और ये है हमारा स्पेशल चनों का स्पेशल गरम मसाला जो हमने रेडी किया था, स्पेशल लाहौरी चने गरम मसाला। इसमें हम लोग इसको भूनने के लिए थोड़ा सा पानी भी ऐड करेंगे क्योंकि छींटा लगाने के साथ साथ ही ये मसाला भुना जाएगा। स्पाइसेस और मसालों की बहुत ही मज़ेदार सी खुशबू उठ रही है यहाँ पे। काश कैमरा कोई खुशबू भी रिकॉर्ड कर सके। पानी का छींटा लगा के इसको भूनते रहेंगे। थोड़ा थोड़ा सा पानी ऐड करना आपने इसमें।
कलर देखिए आप इसका, कितना खूबसूरत कलर आ रहा है इसका। बस इसको भून भून कर ही हम इसका मसाला रेडी करेंगे, क्योंकि चने तो हमारे ऑलरेडी बॉयल्ड हैं, उसको ऐड करना है। It means कि हमें सिर्फ ये मसाला रेडी करना है। अच्छा सा खूबसूरत सा कलर देख सकते हैं आप, बहुत ही सॉफ्ट से ये एक लुक आ रही है इसकी। थोड़ा सा पानी और ऐड करूँगी मैं। तकरीबन 10 मिनट मसाला भूनने के बाद अब हम इसमें दही ऐड कर लेंगे। इस बात का ख्याल रखिएगा कि दही फेंटा हुआ होना चाहिए, उसमें कोई लम्स ना हो। स्टोरीज़ में ट्विस्ट तो आपने सुने ही होंगे, और अब बारी है recipe में ट्विस्ट की। और मैं आपको बताने जा रही हूँ एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट जो आप ऐड करेंगे और मुझे नहीं लगता कि आपको कोई भी और बताएगा इस recipe में कि ये ऐड होता है, और वो सीक्रेट इंग्रेडिएंट है बेकिंग सोडा। इसको हम ऐड करेंगे और फिर मैं आपको बताती हूँ कि इसको क्यों ऐड कर रहे हैं।
बेकिंग सोडा ऐड करने के बाद आप देख रहे हैं कि किस तरह से ये एक सॉफ्ट सी मसाले की एक लुक आ रही है और ऑयल अलग हो चुका है। तो व्यूअर्स, आप देख रहे हैं मसाला अच्छी तरह भुन गया है और ऑयल जो है वो अलग हो चुका है। बहुत ही मज़ेदार सा ये देखें मसाला भुन चुका है। और अब हमें क्या करना है कि ये जो ऑयल है इसको हम अलग कर लेंगे और किसी भी आप बोल में निकाल सकते हैं, किसी भी प्याली में निकाल सकते हैं। इसे हम सेपरेट कर रहे हैं। जितना भी ऑयल आप निकाल सकते हैं इसको इजीली निकाल लें। थोड़ा सा ऑयल मैं बीच में ही छोड़ दूँगी। मसाला हमारा देखिए इस कंडीशन में आपने रेडी कर लेना। मसाला हमारा बिल्कुल रेडी है। और इसमें ऐड करने जा रहे हैं अब हम बॉइल्ड चने, और जितना भी उसमें पानी होगा वो भी साथ में हम ऐड कर रहे हैं। मिक्स कर रहे हैं इसको अच्छी तरह से। चने शामिल करने के बाद मसाले में हमने इसको थोड़ा सा भून लिया। मुझे लगता है इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे, तो ज़्यादा नहीं, सिर्फ एक गिलास पानी इसमें बॉइलिंग टेम्परेचर वाला ऐड कर रहे हैं। थोड़े से चने सॉफ्ट हो जाएंगे। और इसी वक्त हम इसमें ऐड करने जा रहे हैं गरम मसाला पाउडर और काली मिर्च पाउडर। मिक्स कर लेंगे इसको अच्छी तरह से। देखिए कितनी मज़ेदार सी लुक आ रही है। मुझे तो भूख लग रही है इसे देख के।
अगर आप चाहते हैं कि इस तरह के मज़ेदार से हूबहू चने बनाए जाएं तो आपको फॉलो करनी पड़ेगी मेरी recipe हूबहू, ताकि इसी तरह के चने आप बना सकें और खा सकें। लज़ीज़ स्पेशल लाहौरी चने तैयार हैं। इसको आप नान के साथ या तंदूरी रोटी के साथ, जिसके साथ आप खाना चाहे खा सकते हैं। recipe को ट्राई कीजिए और अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, मैं इंतज़ार करूँगी। और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि आपको फ़ौरन से पहले मेरे नोटिफिकेशंस मेंशन हो जाया करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।